हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आप सभी का स्वागत है पिंकी का बेस्ट किचन में। तो फ्रेंड, आज मैं फिर आप लोगों के साथ एक नई सी recipe शेयर करूंगी और वीडियो के लास्ट तक ज़रूर बने रहिएगा। आप सभी मुझे इतना सपोर्ट करते हैं, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, आभार। और इसी तरह आप सब अपना प्यार मुझे देते रहिए। तो चलिए बनाते हैं आज की recipe.
आज मैं sem की सब्जी बनाऊंगी और बहुत ही टेस्टी बनता है ये सब्जी। तो देखिए ये सीम हमने लिया है और ये थोड़ा अलग वैरायटी का सीम है, तो इसे हमने पहले धो लिया है और उसके बाद इसको हम साफ़ करके इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। और पीछे साइड में थोड़े रेसे जैसे निकलते हैं, तो यदि निकले तो उसे निकाल लेंगे और कुछ में नहीं निकलते हैं, क्योंकि कोई कोई नरम है इसलिए कुछ में नहीं निकलते हैं, तो उसको ऐसे ही ले लेंगे। तो आप सब देख सकते हैं काफ़ी नरम है, इसमें बीज भी नहीं, बिल्कुल छोटा-छोटा बीज है, यानी अभी ये बाल्य अवस्था में है। और इसी तरह से हमने सभी साफ़ करके सेम को ले लिया है। तो कुछ इसमें बड़े साइज़ के बीज हैं और कुछ बहुत छोटे-छोटे हैं जिसमें नरम नरम सीम थे। और इधर हमने टमाटर ले रखा है, इसे काट लिया है। और ये आलू, इसको भी धोकर अच्छे से काट कर ले लिए हैं। और इधर प्याज लिया है जिसे लंबे लंबे टुकड़ों में हमने काट लिए हैं। और इधर कढ़ाई हमारा गर्म है, इसमें डाल देते हैं सरसों का तेल। और तेल में डालेंगे राई, तो राई को हम फूटने देते हैं। और तेल में डाल देते हैं लाल मिर्च, बारीक कटा लहसुन, बारीक कटा अदरक। तो हल्का सा इसे भून लेंगे। अब डाल देते हैं प्याज। तो प्याज को भी हम बस थोड़ा सा हल्का कलर चेंज होने तक ही भूनेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं। तो प्याज जैसे ही हल्का कलर चेंज हो गया उसके बाद हम डाल देते हैं ये सीम। तो सीम को हम लगभग दो मिनट ही भूनेंगे। तो ये देखिए इसे चलाते हुए हम दो मिनट के लिए भून लेते हैं। अब इसमें डाल देते हैं कटे हुए आलू और वापस से इसको भी दो तीन मिनट के लिए ही भूनेंगे। तो आप सब देख सकते हैं फ्रेंड, इसे हमने लगातार चलाते हुए अब भून रहे हैं। तो ये देखिए आप सभी को पास से दिखाती हूँ।
अब इसमें हम मसाले डालते हैं। तो एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। तो पहले हम मसाले को ऐसे ही भून लेते हैं, मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। अब इसमें डालते हैं बारीक कटा हुआ टमाटर। इसे भी चला लेंगे और एक दो मिनट भूनेंगे। तो मसाला थोड़ा सूखा सूखा लग रहा था तो उसमें हमने थोड़ा सा बस पानी डाला है ताकि मसाले अच्छे से भुने और यदि पानी ना हो तो कढ़ाई में चिपक जाते हैं और जलने लगते हैं तो फिर अच्छे नहीं लगेंगे खाने में। तो हल्का सा पानी इसमें डाल के ज़रूर भुनें। और लास्ट में डाल देते हैं एक चम्मच के लगभग गरम मसाला, इससे सब्ज़ी का टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा लगने लगता है। और बस एक मिनट के लिए इसको और चला देते हैं। और हमारी सब्ज़ी बहुत अच्छे से भून चुकी है, तो आप सब देख सकते हैं दिखने में ही कितना अच्छा लग रहा है। तो अब लास्ट में डाल देते हैं इसमें पानी ताकि सब्ज़ी अच्छे से पक जाए। और इसे ढककर पका लेते हैं। तो आप सब देख सकते हैं सब्जी में अच्छे से उबाल आ रही है। चलिए इसका हम ढक्कन हटाकर चेक करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी सब्जी बिल्कुल बनके रेडी हो गई है। I hope कि आप सभी को बहुत पसंद आई होगी और इसे हमने बहुत ज़्यादा सुखाया नहीं है। तो मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार।